हेलो दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका मेरे चैनल StUdYpOiNt पे। तो अपने आज की इस वीडियो में हम कुछ Static Gk के टॉपिक डिस्कस करेंगे जो आपके एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट हैं। तो हम इसमें देखेंगे कि कुछ राज्यों के प्रमुख त्यौहार, उसके बाद हम कृषि एवं इसकी विधियाँ पढ़ेंगे, उसके बाद हम देखेंगे सदस्य, किसी भी सदन का सदस्य या विधानसभा का सदस्य बनने के लिए क्या आयु होनी चाहिए। उसके बाद हम देखेंगे कौन सा पुरस्कार कब से शुरू हुआ, और हम देखेंगे प्रमुख राजवंश और उनके संस्थापक कि उनके स्थापना किसने की थी। तो चलिए शुरू करते हैं हम अपनी वीडियो। तो सबसे पहले हम देखते हैं सदस्य कि किसका सदस्य बनने के लिए कितनी मिनिमम एज होनी चाहिए। तो देखते हैं हम लोकसभा की। तो लोकसभा का सदस्य चुना जाने के लिए 25 इयर्स एज होनी चाहिए। राज्यसभा के लिए ये 30 साल है। विधानसभा के लिए सेम एज लोकसभा 25 इयर्स। विधान परिषद के लिए 30 ईयर होनी चाहिए। मुखिया के लिए 21 साल होनी चाहिए। सरपंच के लिए भी 21 साल होनी चाहिए और राष्ट्रपति के लिए 35 ईयर होनी चाहिए। राज्यपाल के लिए भी 35 ईयर होनी चाहिए। उपराष्ट्रपति के लिए 35 ईयर और प्रधानमंत्री के लिए 25 ईयर और मुख्यमंत्री के लिए 25 ईयर। तो डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है कि राष्ट्रपति या प्रधानमंत्री या कुछ भी इनका सदस्य बनने के लिए कितनी एज होनी चाहिए, तो ये सब आपको ध्यान रखना है। चलिए अब हम पढ़ते हैं कृषि एवं इसकी विधियाँ। तो देखते हैं सेरिकल्चर, तो ये डी ये बिलोंग करता है रेशम कीट पालन से। एपीकल्चर हम बोलते हैं मधुमक्खी पालन को। पिसीकल्चर हम बोलते हैं मत्स्य पालन को। फ्लोरिकल्चर हम बोलते हैं फूलों के उत्पादन को। विटीकल्चर होता है अंगूर की खेती से रिलेटेड। वर्मीकल्चर हम बोलते हैं केंचुआ पालन। पोमोकल्चर होता है फलों का उत्पादन। ओलेरीकल्चर होता है सब्जियों का उत्पादन। हॉर्टिकल्चर होता है बागवानी। एरोपोटिक होता है हवा में पौधे का उगना। और हाइड्रोपोनिक्स होता है पानी में पौधों को उगाना, वो स्टडी। चलिए अब देखते हैं हम कुछ राज्य और उनके जो फेमस फेस्टिवल हैं उनके बारे में। ये इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछ लिया जाता है कि कौन सा फेस्टिवल किस स्टेट से बिलोंग करता है। तो चलिए अब हम डिस्कस करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं जल्लीकट्टू महोत्सव। तो जल्लीकट्टू महोत्सव फेमस है, ये कई बार आया हुआ है, पूछा गया है, तो आपको ध्यान रखना है। ये तमिलनाडु में सेलिब्रेट किया जाता है। उसके बाद फ्लेमिंगो, ये भी इम्पोर्टेंट है, ये भी पूछा जा चुका है, ये आंध्र प्रदेश में सेलिब्रेट किया जाता है। उसके बाद धानु यात्रा महोत्सव, ये उड़ीसा में है। और नुआखाई महोत्सव, ये भी उड़ीसा में सेलिब्रेट किया जाता है। उसके बाद अंत है प्रज्ञा महोत्सव, ये तेलंगाना में सेलिब्रेट किया जाता है।
बोनालू उत्सव ये भी तेलंगाना में सेलिब्रेट किया जाता है। बुद्धकम्मा उत्सव ये भी तेलंगाना में सेलिब्रेट किया जाता है। लाई हरोबा त्यौहार ये त्रिपुरा में सेलिब्रेट किया जाता है। लोसार त्यौहार ये एक बार पूछा गया था, ये हिमाचल प्रदेश का है। फागली महोत्सव ये हिमाचल प्रदेश का है। देव सूर्य महोत्सव ये बिहार में सेलिब्रेट किया जाता है। चापचार कूट महोत्सव ये मिजोरम का फेस्टिवल है। उसके बाद देखते हैं फूलदेई त्यौहार ये उत्तराखंड का है। मिर्च महोत्सव ये मध्य प्रदेश में मनाया जाता है। और सिरुई लिली ये मणिपुर का फेस्टिवल है। उसके बाद देखते हैं आदि महोत्सव ये लेह लद्दाख का है। लोसार महोत्सव ये भी लद्दाख में मनाया जाता है। हॉर्नबिल फेस्टिवल ये नागालैंड में है, ये फेमस है, इम्पोर्टेंट है। मांडू महोत्सव ये मध्य प्रदेश में है। चेरी ब्लॉसम फेस्टिवल ये मेघालय में है। तो चलिए अब हम देख लेते हैं कौन सा पुरस्कार कब शुरू हुआ। तो देखते हैं नोबेल पुरस्कार की शुरुआत हुई थी 1901 से, ये बहुत बार पूछा जा चुका, आपको ध्यान रखना है। अवार्ड सारे इंपॉर्टेंट होते हैं, आपको सभी का ध्यान रखना है। ऑस्कर अवार्ड की शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ उनतीस से। उसके बाद देखते हैं भारत रत्न, मोस्ट इम्पोर्टेंट, ये शुरू किया था देना 1954 में। उसके बाद ज्ञानपीठ पुरस्कार ये 1961 में इसे देना शुरू किया था। गांधी शांति पुरस्कार ये उन्नीस सौ पचानवे में देना शुरू किया था। द्रोणाचार्य पुरस्कार ये कोच को दिया जाता है, तो ये 1985 में शुरू किया गया था। उसके बाद मैन बुकर पुरस्कार ये 1969 में, अर्जुन पुरस्कार ये 1961 में शुरू किया गया था और पुलित्जर पुरस्कार ये 1917 में शुरू किया गया था। उसके बाद व्यास सम्मान ये उन्नीस सौ बयानवे में शुरू किया गया था। उसके बाद देखते हैं कलिंग पुरस्कार ये उन्नीस सौ बावन में शुरू हुआ था और सरस्वती सम्मान उन्नीस सौ इक्यानवे में। दादा साहेब फाल्के पुरस्कार ये 1969 में शुरू हुआ था और रमन मैग्सेसे पुरस्कार अगेन इम्पोर्टेंट ये 1957 में शुरू हुआ था। राजीव गांधी खेल रत्न ये उन्नीस सौ बयानवे में शुरू हुआ था। साहित्य अकेडमी पुरस्कार ये 1955 में शुरू हुआ था। राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार ये उन्नीस सौ चौवन और शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार ये 1958 में शुरू किया गया था। तो चलिए अब देखते हैं कुछ प्रमुख राजवंश और उनकी स्थापना की कौन सा राजवंश किसने स्थापना की थी। तो सबसे पहले देखते हैं हर्यक वंश, तो इसके संस्थापक थे बिंबिसार। उसके बाद नंद वंश, ये तो इसकी स्थापना की थी महापद्म नंद ने। फिर देखते हैं मौर्य साम्राज्य, तो इसकी स्थापना की थी चंद्रगुप्त मौर्य ने। उसके बाद देखते हैं गुप्त वंश, इसकी स्थापना की थी श्री गुप्त ने।
पाल वंश, इसकी स्थापना की थी गोपाल ने। पल्लव वंश की स्थापना की थी सिंह विष्णु ने। राष्ट्रकूट वंश, इसकी स्थापना की थी दंती दुर्ग ने। फिर देखते हैं चोल वंश, इसकी स्थापना की थी विजयालय ने। चंदेल वंश, इसकी स्थापना की थी नन्नुक ने। गुलाम वंश कुतुबुद्दीन ऐबक ने शुरू किया था। और खिलजी वंश की स्थापना की थी जलालुद्दीन फिरोज खिलजी ने। तुगलक वंश की स्थापना की थी गयासुद्दीन तुगलक ने। लोधी वंश के संस्थापक थे बहलोल लोधी और मुगल वंश के संस्थापक थे बाबर। तो ये थी हमारी वीडियो, इसमें सब कुछ बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको सब याद रखना है। Thank you.